हेलो my YouTube family, नमस्ते। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप लोग काफ़ी अच्छे से होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं देखिए इनका permanent straightening करने जा रही हूँ और आप मेरा straightening का वीडियो पूरा देखिए तो आप भी अच्छे से घर बैठे सीख सकते हैं और वीडियो को बिल्कुल स्किप नहीं कीजिएगा। यदि हमारे चैनल पर नए हैं तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा फ्रेंड्स, ताकि हमारा कोई भी वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस बार बहुत दिनों बाद मैं वीडियो डाल रही हूँ क्योंकि बहुत काम हो जाता है। दीपावली था, छठ था, तो बहुत सारे पार्लर में भी काम हो जाते हैं फ्रेंड्स। तो इस बार बहुत दिनों बाद मैं वीडियो डाली हूँ। और फ्रेंड्स, हमारे वीडियो से वीडियो को सॉरी आप मेरे वीडियो को पूरा देखें और आप भी अच्छे से सीख सकते हैं। तो फ्रेंड्स देख लीजिए, सबसे पहले क्या करना है ना, बालों को प्यूरीफाई शैम्पू से वॉश करना है अच्छे से, दो बार कम से कम, ताकि उसका जितना डर्ट हो, पोल्यूशन बाहर से आए ना और ऑयल हो ना सारा, मतलब अच्छे से निकल जाए। प्यूरीफाई शैम्पू से वॉश करना है। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स, उसके बाद क्या करना है, टॉवेल ड्राई करना है। ठीक है, उसके बाद ना ड्रायर से, कूल ड्रायर से पहले ड्राई करना है। उसके बाद फिर आप हॉट ड्रायर से सुखा लीजिए। इनका 90 परसेंट बाल सुखा ली थी मैं, ठीक है। ये अपने बालों में मेहंदी भी लगाती हैं और वासमोल भी लगाती हैं। वासमोल कलर होता है वो भी लगाती हैं। और इन पे मैं दिखाऊंगी permanent straightening करके और आप बताइएगा कि इनका रिजल्ट कैसा हुआ है। और फ्रेंड्स ये देख लीजिए, इनका थोड़ा मोट मतलब हल्का कर्ली है, तो मैं थोड़ा सा इनको मैं प्रेस कर रही थी, ठीक है। थोड़ा सा स्ट्रेट करने के बाद करने पे और अच्छा रिजल्ट आता है फ्रेंड्स। तो इसलिए मैं आ, सोच रही थी कि चलो एक बार कर लेती हूँ। तो आप देखिए कि मैं किस तरीके से मोटे मोटे सेक्शन लेके मैं कर रही हूँ, ठीक है। उससे क्या होता है और अच्छा straightening और बढ़िया फाइन होता है। तो आप देख सकते हो मेरा तरीका, आप देखिए step by step के मैं कैसे कर रही हूँ, तो ही आपको समझ में आएगा। यदि आप बिगनर हो ना तो आपको ये चीज़ देखना ज़रूरी है और आपको समझना भी सीखना भी ज़रूरी है कि किस तरीके से हो रहा है। मैं वीडियो को सिर्फ फास्ट की हूँ क्योंकि इसमें पाँच घंटा का प्रोसेसिंग होता है फ्रेंड्स, पाँच घंटा लग ही जाता है, चार से पाँच घंटा लग जाता है। तो आप वीडियो स्किप नहीं कीजिएगा, पूरा देखिए तो आपको आप आसानी से घर बैठे सीख सकते हैं और आप कर भी सकते हैं। तो फ्रेंड्स देख लीजिए, उधर का हो गया था, फिर इस तरफ का मैं कर रही थी, बीच से पटिशन करके और मोटा मोटा सेक्शन लेकर के ना मैं straightening कर रही हूँ। मेरा स्ट्रेटनर आइकॉनिक का है, आइकॉनिक का है, बहुत बढ़िया होता है, इसका बहुत अच्छा रिजल्ट आता है फ्रेंड्स। मैं जिस जिसका भी की हूँ ना, बहुत अच्छा, मेरा straightening बहुत अच्छा होता है। एक बार करने के बाद वो दो तीन साल चला जाता है, तीन साल आराम से, जब तक आप कटिंग नहीं करोगे तब तक आपका चलेगा।
तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ये हो गया है और वीडियो बिल्कुल फास्ट है ताकि मैं चाहती हूँ step by step आपको दिखा सकूँ कि किस तरीके से मैं कर रही हूँ, किस तरीके से सेक्शन निकाल रही हूँ, किस तरीके से straightening कर रही हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये देख लो आप, ये straightening फर्स्ट बार हो गया, ठीक है, उसके पहले
हेलो फ्रेंड नमस्ते। आज देखिए मैं straightening करने जा रही हूँ। ये मैट्रिक्स का है और फिर ये न्यूट्रलाइजर है और straightening.
धीरे बोल।
चलिए रिजल्ट आप देखिए, पूरा वीडियो को आप लास्ट तक देखिएगा तभी आपको समझ में समझ में आएगा।
हाँ दीदी आपको खोजे नहीं थी नीचे मंदिर गए थे पार्लर आ गए हैं।
step by step मैं आपको बताऊंगी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। चलिए हम बनाते हैं और आप देखते
तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ये मैं आप आप जान ही चुके होंगे कि मैं किस क्रीम से कर रही हूँ। ये मैट्रिक्स का है, ठीक है। तो ये पहले तो आप देख सकते हैं मैं बाउल में क्रीम निकाल रही हूँ। तो फ्रेंड्स पहले थोड़ा ही निकालेंगे ताकि आ, मतलब कम होगा तो दोबारा ले लिया जाएगा, ठीक है। और एक बार में निकाल लोगे ना तो फिर रखने में दिक्कत हो जाएगा, इसलिए थोड़ा अंदाज से आप निकालिए। और उसके बाद फ्रेंड्स ना पहले तो ड्रायर से सुखा ले, ये सॉरी straightening तो मैंने कर लिया था, ठीक है। उसके बाद सेक्शन निकालना, देखिए दो पार्टीशन मैं पीछे निकाली हूँ और एक ईयर टू ईयर, चार ही पार्टीशन मैं निकाली हूँ। इसी तरह मैं करती हूँ, काफ़ी ईजी मुझे लगता है, ठीक है। तो ये पतले पतले सेक्शन लेना है फ्रेंड्स, नीचे नीचे वाला पोर्शन से करना है, पतला पतला सेक्शन लेना है और उसके बाद ना अच्छे से मल्सीफाई करना है। और फ्रेंड्स एक बात का और ध्यान रखना है, आप हाथों में ग्लव्स ज़रूर पहने क्योंकि बहुत हार्ड स्मेल रहता है, ठीक है। तो हाथों से स्मेल नहीं जाता है, यदि आप खाना खाओगे बहुत मतलब स्मेल आता है, इसलिए कभी भी straightening आप करोगे ना तो कम से कम ग्लव्स ज़रूर पहन के करना, ताकि आप आपका हैंड सही रहे, मतलब नहीं तो स्मेल आता है, बहुत महकता है, खाने होने में दिक्कत होता है, दो दिन तक महकते रह जाता है, इसलिए बदबू मारता है। इसलिए फ्रेंड्स इसका आप ग्लव्स ज़रूर पहन के वर्क करें और मैं भी हमेशा पहन के करती हूँ। और आप देख सकते हैं मैं पतला पतला सेक्शन ले रही हूँ फ्रेंड्स और मैं मल्सीफाई कर रही हूँ। कम से कम हाथ से ही मल्सीफाई करना है चार पाँच बार, ताकि बालों के बाल एक भी नहीं छूट सके और अच्छे से मल्सीफाई होगा ना तो बाल बाल में क्रीम अच्छे से लगेगा, ठीक है। उससे क्या होता है ना, प्रॉपर straightening होगा और बॉन्ड इसके टूटेंगे ना तो अच्छा straightening होता है। तो आप देख सकते हो फ्रेंड्स ये ना मैं step by step कर रही हूँ। आप देखिए कि मैं किस तरीके से सेक्शन निकाल रही हूँ और किस तरीके से मल्टीप्लाई कर रही हूँ। आप भी देखोगे तो आसानी से आप सीख पाओगे। जो भी बिगनर है उनके लिए तो बहुत ज़रूरी है, इसलिए मैं नहीं चाहती हूँ कि कहीं से भी कटिंग करके दिखाऊँ। स्पीड मैं बढ़ा दी हूँ इसका, लेकिन मैं कटिंग बहुत कम की हूँ। Step by step जैसे जैसे मैं लगाई हूँ क्रीम, जैसे straightening की हूँ, मैं पूरा आपको दिखाने की कोशिश की हूँ फ्रेंड्स। तो आप देख सकते हैं उधर का हो गया और इस तरफ का भी पतला ही पतला ही सेक्शन लेकर और हाथों से ही मल्सीफाई करना है। वीडियो में आपको नहीं समझ में आ रहा होगा, लेकिन मैं बहुत अच्छा से आराम से उसको मल्सीफाई कर रही थी। फ्रेंड्स एक बात का और ध्यान देना है कि आप यदि आपके पास कोई नहीं है हेल्पर तो आप कोशिश करो कि जितना फास्ट काम कर सके, क्योंकि क्रीम अप्लीकेशन कम से कम फ्रेंड्स टेन से फिफ्टीन मिनट के अंदर कंप्लीट हो जाना चाहिए। तो फ्रेंड्स मैं तो टेन मिनट के अंदर कर ही लेती हूँ, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स आप देख सकते हो सेक्शन बाय सेक्शन किस तरीके से मैं लगा रही हूँ और कॉम भी करना है, कॉम करके बिल्कुल स्ट्रेट उसको छोड़ना है। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स ये पूरा कंप्लीट हो ही गया है, ठीक है फ्रेंड्स। और अच्छे से कॉम कर लेना है। कॉम करके मेरा थोड़ा सा आवाज़ भारी लग रहा है, मैं सुबह सुबह वीडियो बना रही हूँ इसी वजह से लग रहा है, शायद मुझे भी ऐसा फीलिंग आ रहा है कि मेरे आवाज़ थोड़ा सा भारी लग रहा है। तो फ्रेंड्स तो आप आप देख सकते हैं ये क्रीम पूरा लग गया है, straightening क्रीम है जो लग गया है। और अच्छे से कॉम करके उनको स्ट्रेट बोल देना है कस्टमर को कि आप स्ट्रेट बैठे रहो, इधर उधर हिल डोल नहीं करना है और हिल हिल डोल भी नहीं करना है। आराम से उनको आज के डेट में तो मोबाइल है जो मोबाइल से भी अपना चला सकता है, नहीं तो पहले के लोग पेपर ऊपर दे देते थे, लेकिन अभी तो वो उतना ज़रूरत है नहीं, तो कस्टमर का भी समय निकल जाता है, पता नहीं चलता है। और फ्रेंड्स कम से कम आप ना थर्टी फाइव से फोर्टी मिनट तक आपको रखना है, उसके बाद चेक करना है। तो देख सकते हैं आप मैं चेक कर रही हूँ और मैं चारों तरफ का बाल लेकर के एक एक बाल ना चेक कर रही थी कि हो गया है कि नहीं। कम से कम थर्टी से फोर्टी मिनट हो गया है और मैं चेक कर रही थी। यदि फ्रेंड्स ना आपको दिख नहीं रहा होगा, एक एक बाल लेके चेक करना बहुत ही ज़रूरी है, तभी पता चलेगा आपको कि आ, मतलब पीछे से दो चार बाल लेके आपको चेक करना है, तभी पता चलेगा कि हाँ इसके बॉन्ड ब्रेक हुए हैं कि नहीं हुए हैं, ये हुआ है कि नहीं हुआ है। ये सब बात का बहुत ध्यान रखना है फ्रेंड्स। हो गया था, उसके बाद ना मैं इनको ना शैम्पू चेयर पर ले गई हूँ और इसको ना पानी से मल सिर्फ पानी से, प्लेन वाटर से मैं रिंस की हूँ। तो आप देख सकते हो मैं पहले पा, आ, पानी को डाली हूँ, उसके बाद थोड़ा सा गीला की हूँ और फिर थोड़ा सा मसाज दे दी हूँ, ठीक है, ताकि सारे क्रीम अच्छे से निकल सके फ्रेंड्स। सारे क्रीम को अच्छा से ही निकालना है, थोड़ा सा भी मतलब नहीं रखना है। और आपको ना कंडीशनर ना सीरम कुछ भी नहीं लगाना है, ना ना कुछ भी नहीं लगाना है। अभी सिर्फ प्लेन वाटर से रिंस करना है, अच्छे से, से अच्छे से निकालना है क्रीम को, थोड़ा सा भी बाल में क्रीम नहीं रहना चाहिए। उसके बाद टॉवेल ड्राई कीजिए फ्रेंड्स, अच्छे से टॉवेल ड्राई करना है, स्ट्रेट स्ट्रेट ही करके, मतलब स्ट्रेट में ही, ऐसा नहीं कि पूरे बाल को मतलब ये करके नहीं करना है, अच्छे से धीरे धीरे वाटर ये करना है, टॉवेल से सुखाना है। उसके बाद फ्रेंड्स ना आप कूल ड्रायर से सुखाइए, ठीक है। फिफ्टी परसेंट कम से कम कूल ड्रायर से आपको सूख जाना चाहिए। उसके बाद फिर ना थोड़ा सा हल्का सा हॉट ड्रायर से सुखाना है। तो फ्रेंड्स मैं तो चाहती थी कि वीडियो छोटा बन पाए बने, लेकिन इतना लंबा इसमें प्रोसेसिंग होता है, इतना मैं चाहती हूँ कि यदि दिखा रही हूँ तो अच्छा से दिखाऊँ ताकि कोई भी सीखे तो अच्छा से सीख सके step by step, कहीं से फिर उसको दूसरे वीडियो देखने की ज़रूरत ना पड़े, मेरे वीडियो से अच्छा से वो उसको किस डीपली नॉलेज मिल सके और उसको ऐसा ना फील हो कि मैडम कुछ सिखाई नहीं, लेकिन मैं आपको कुछ भी सिखाती हूँ, बेहतर तरीके से कोशिश करती हूँ कि मैं सिखाऊँ और अच्छा से अच्छा सिखाऊँ। तो ये फ्रेंड्स इनके आप देख सकते हो सूखने के बाद 99% तक सूख गया था। उसके बाद क्या है ना, यही यही है, इसी के बाद ना straightening क्रीम के बाद आपको straightening करना बहुत ज़रूरी है। जो फर्स्ट क्रीम है वो लगाने के बाद 40 मिनट छोड़ने के बाद आपको straightening बहुत अच्छा से करना है। जितना अच्छा से straightening करोगे उतना अच्छा आपको रिजल्ट आएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो पतला पतला सेक्शन लेना है और आपको कम से कम एक बार में दस बार करना है, दस बार करना है। मैं स्पीड थोड़ा सा तेज है, लेकिन मैं एक एक बार सेक्शन मैं निकाल रही थी तो उसको दस बार प्रेसिंग कर रही थी फ्रेंड्स, ठीक है। तो आप देख सकते हो मोटा मोटा भी थोड़ा सा हो जा रहा था तो उसको भी मैं दो चार बार, जितना बढ़िया बारीकी आप जितना अच्छा प्रेसिंग करोगे उतना अच्छा आपको रिजल्ट आएगा। थोड़ा मेहनत लगता है फ्रेंड्स, लेकिन आप मेहनत और अच्छा करोगे तो ही कस्टमर आपके पास आएंगे। और अच्छा से अच्छा जितना हो सके मेहनत करो, काम रिजल्ट बहुत अच्छा होना चाहिए, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये देख सकते हो मैं इसी तरह करती हूँ, आप आप देखिए कि कैसे मैं सेक्शन निकाल रही हूँ और कर रही हूँ। और इतना अच्छा से करो ना ताकि आपको भी अच्छा लगे और सामने वाले देखने वाले को भी अच्छा लगे कि नहीं नहीं प्रोफेशनल है, अच्छा से इसको प्रैक्टिस है काफ़ी दिनों से। और कभी कभी कोई कोई मैं देखती हूँ ना नीट एंड क्लीन नहीं दिखता है। यदि वो हम straightening भी कर रहे हैं ना तो ना अच्छे से सेक्शन निकाल पाते हैं और ना straightening कर पाते हैं। तो फ्रेंड्स ये पूरा आ, मेरा वीडियो दिखाने के यही मकसद है कि आपको भी आ, समझ में आ सके कि कैसे सेक्शन निकालते हैं और किस तरीके से straightening करते हैं। आ, तो आप फ्रेंड्स पूरा देखिए वीडियो को और step by step देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। यदि फ्रेंड्स आप हमारे चैनल पे नए हैं और पहली बार यदि विजिट किए हैं तो आप सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। आपके लिए ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियो मैं लाऊंगी ताकि आपको भी घर बैठे पार्लर का कोर्स कर सकें और सीख सकें और आप अपना कुछ घर में भी आप कुछ कर सकते हो, पार्लर से रिलेटेड काम कर सकते हो और घर में भी यदि आप पार्लर चलाना चाहते हो तो आप चला सकते हो और कहीं जाकर भी आप काम कर सकते हो। वीडियो देखने से भी बहुत नॉलेज होता है फ्रेंड्स, ऐसा नहीं है। वीडियो यदि आप देखोगे, सीखोगे और करोगे तो काफ़ी डीपली नॉलेज होता है। यदि कोई नहीं भी करना चाहता है तो उसको कम से कम इतना ज़रूर होना चाहिए कि उसको हर चीज़ का नॉलेज होना चाहिए ताकि अगला आपको कोई आ, मतलब बेवकूफ़ ना बना सके। इसलिए फ्रेंड्स आज आजकल डिजिटल मार्केटिंग है तो हर इंसान को जो आ, मतलब ये पार्लर से रिलेटेड तो हर लेडीज़ को आना ही चाहिए कि हाँ कैसे होता है, किस तरीके से होता है, ताकि अगला को भी सजेस्ट कर सके या खुद भी करवाए तो उसको किसी भी तरह का दिक्कत नहीं हो। और फ्रेंड्स कभी भी आपको मैं बता बताई हूँ, कभी भी आप यदि क्रीम भी लगाते हो ना तो रूट से हाफ इंच छोड़ के ही लगाना चाहिए, इस बात का भी बहुत ध्यान रखना चाहिए। और फ्रेंड्स आप देख सकते हो कि मैं कैसे straightening कर रही हूँ, पतला पतला सेक्शन लेकर के। और फ्रेंड्स एक बात का और ध्यान रखना है, कभी भी straightening करोगे ना ये परमानेंट तो आप मास्क ज़रूर पहन के कर लेना। और यदि आपके पास हो सके तो क्लाइंट को भी क्लाइंट को भी मतलब दे देना आप उसको भी, ताकि बहुत इसका गंदा स्मेल रहता है। इसलिए मैं तो कभी भी करती हूँ तो एक मास्क मैं वहाँ हमेशा रखी हूँ ताकि किसी का भी मैं करती हूँ ना, मैं बहुत straightening करती हूँ, ठीक है। बहुत आते हैं, ऐसा बात नहीं है, हमारे पास बहुत सारे आते हैं और मैं कभी भी करती हूँ तो मास्क लगा के करती हूँ, ग्लव्स पहन कर करती हूँ। तो फ्रेंड्स ये बात आप भी ध्यान में रखिए, कभी भी किसी का भी करना हो ना तो मास्क ज़रूर वेयर करवाएं और ग्लव्स भी ज़रूर पहनें, ये आपके लिए अच्छा होगा, मास्क भी आपके लिए भी अच्छा रहेगा। और इसमें थोड़ा हार्ड केमिकल होता है फ्रेंड्स, इसलिए मास्क बहुत ज़रूरी है। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स इसका कितना बढ़िया शाइन भी आ रहा है, बालों में शाइन दिख रहा है। और ये काफ़ी straightening कम से कम दो तीन साल तीन साल तो चल ही जाता है। और फ्रेंड्स ये इस बात का भी ध्यान रखना है। यदि मैं चाहती हूँ कि अभी ही बता दूँ, क्योंकि वीडियो कब ख़त्म हो जाता है पता नहीं चलता है। कभी भी जैसे कि आप straightening करवाओगे ना तो उसको तीन दिन तक, तीन दिन तक पानी से नहीं, पानी नहीं बालों में जाना चाहिए, ज़्यादा धूप में नहीं रहना है, ज़्यादा हवा में, तेज़ हवा में नहीं रहना है और बहुत गर्मी में भी नहीं रहना है, ठीक है। फ्रेंड्स, नॉर्मल टेम्परेचर में आपको रहना है और आप खुले बाल करके बाहर नहीं जाओ, बाइक पे नहीं जाओ या बालों को अपने कान के पीछे भी नहीं करना चाहिए। करोगे ना तो जैसे रखोगे वैसे हो जाएगा, मुड़ जाता है फ्रेंड्स, ठीक है। इसलिए ये सब बात का भी ध्यान रखना है और कस्टमर को भी यदि आप कर रहे हो तो बता देना है कि आप इसको पानी नहीं, आप नहाते समय इसको अच्छे से ऊपर से टैग कर लेना और इसमें पानी नहीं जाने देना है, ठीक है। और तीन दिन तक बालों को खुला रखना है, सोना भी है ना तो बेड पर बाल ऊपर करके, तकिया के ऊपर बाल करके सोना है और आपको तीन दिन तक बाल को कान के पीछे नहीं ले जाना है, नहीं तो क्या है ना, और क्लचर नहीं लगाना है, क्लिप नहीं लगाना है, नहीं तो उसमें बेव आ जाते हैं तो फिर बोलने लगता है पार्लर वाले को कि अच्छा मतलब नहीं किया। इसलिए फ्रेंड्स ये पहले आप बता दो उसको कि ताकि वो भी प्रिकॉशन ले सके और अपने बालों को केयरफुली रख सके। दो दिन तीन दिन तक आपको अड़तालीस घंटा तक रखना है। ये बात को बहुत, ये तो बताना ही ज़रूरी है, नहीं तो टाई कर लेंगे या क्लचर क्लिप लगा लेंगे ना तो उसमें वेव आ जाता है, निशान पड़ जाता है। तो फ्रेंड्स ये देख लीजिए हमारा कंप्लीट हो गया है straightening. और straightening करने के बाद फ्रेंड्स ना इनको दस मिनट तक आप straightening करने के बाद तुरंत मतलब जब तक आप निकालोगे तब तक ठंडा हो ही जाता है और ठंडा होने के बाद न्यूट्रलाइज़र लगाया जाता है, ठीक है। न्यूट्रलाइज़र निकालने के आप देख सक देखना कि मैं कैसे लगाई हूँ अच्छे से ना। straightening करने के बाद ना सेक्शन निकाल लेना है, चार सेक्शन में मैं निकाल देती लगा देती हूँ, क्योंकि ज़्यादा सेक्शन करने से कोई फ़ायदा नहीं है। यदि आपके पास एक्सपीरियंस है ना तो आप तो कर ही लोगे, एक सेक्शन दो सेक्शन।
तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ये रिजल्ट आपको, और फ्रेंड्स ये अब straightening हो गया, ये फर्स्ट बार का है रिजल्ट, ठीक है। और फिर फ्रेंड्स ना फिर न्यूट्रलाइज़र लगाएंगे। देख देख सकते हैं ये न्यूट्रलाइज़र है, मैट्रिक्स का ही है न्यूट्रलाइज़र, और इसको हम लगाएंगे। तो इसमें क्या है ना, निकाल लेंगे और निकालने के बाद ना एक बाउल में निकालने के बाद उसको अच्छे से मिला लेंगे, अंदाज से निकाल लेंगे ताकि घटेगा तो फिर दोबारा भी लिया जा सकता है। और ठीक है, और
उसको ढक्कन अच्छा से बंद कर देंगे, एयर नहीं जाना चाहिए, नहीं तो ख़राब भी हो सकता है। इसलिए अपने सामान को भी अच्छे से रखना ज़रूरी होता है। आप देख सकते हैं कि इनका straightening हो गया है और फिर मैं सेक्शन निकाली हूँ और थोड़ा सा मैं वीडियो को भी कटिंग कर दी हूँ, कट कर दी हूँ, क्योंकि बहुत बड़ा हो गया था, बड़ा हो जाता है, कितना भी कोशिश कर तो करो फिर भी हो जाता है फ्रेंड्स बड़ा। तो आप देख लीजिए चार ही सेक्शन किए हैं और कस्टमर से भी मैं पकड़ा ही लेती हूँ और न्यूट्रलाइज़र सिर्फ लगाना, उसमें कुछ मिक्स नहीं करना है, सिर्फ न्यूट्रलाइज़र ही आपको लगाना है। हाथ में ग्लव्स पहन लीजिए, पहन लेने पे ना ठीक रहता है। और उसके बाद ना आप देख सकते हैं मैं लगा रही हूँ और कॉम कर रही हूँ और रूट को छोड़ करके, रूट हाफ इंच छोड़ के ही लगाना है, ठीक है, और अच्छे से लगाना है। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स मैं लगा रही हूँ। तो ये फ्रेंड्स देख लीजिए एक तरफ का लग गया है और दूसरे तरफ का लगाना है। एक तरफ का पूरा आगे से लेके पीछे तक लग, लग गया है, ठीक है। और पीछे का फिर आप देख सकते हो पीछे का मैं लगा रही हूँ। और इसमें फ्रेंड्स एक बात का ज़रूर ध्यान रखना है, यदि न्यूट्रलाइज़र लगाते हो ना तो कस्टमर को उसको बता दो कि वो बिल्कुल स्ट्रेट बैठे, ताकि उसमें ये जैसा मतलब आप ये न्यूट्रलाइज़र ना बालों को शेप देने का काम करता है। तो आप जिस तरीके से लगाने के बाद ना जैसे बैठा अच्छे से कम कर देना है, कस्टमर को बोलना है कि वो हिले वोले नहीं, इधर उधर नहीं करे, आ नहीं तो बेब आ जाएगा बालों में। इसलिए एकदम बिल्कुल स्ट्रेट उनको आ, रखना है और अच्छे से पहले न्यूट्रलाइज़र लगाना है। आप देख सकते हो सेक्शन बाय सेक्शन मैं लगा रही हूँ और रूट से हाफ इंच मैं छोड़ के और अच्छे से कॉम कर रही हूँ। कॉम करने के बाद ना अच्छे से स्ट्रेट करके छोड़ देना है, ठीक है। और ये देखिए ऑलमोस्ट लग गया है। इसी तरह आपको भी लगाना है और न्यूट्रलाइज़र लगाने के बाद कॉम करना है और फिर स्ट्रेट करके आ, करके छोड़ देना। कम से कम फ्रेंड्स इसको ना आप ट्वेंटी मिनट तक आप रखोगे, ट्वेंटी मिनट तक न्यूट्रलाइज़र न्यूट्रलाइज़र लगा के रखना चाहिए। आ, और उसके बाद ना आ, ये उसके बाद आ, क्या करना है कि प्लेन वाटर से रिंस कर लेना है और बाकी कुछ भी नहीं करना है, ठीक है। और यदि आपको लगे कि बाल बहुत ज़्यादा मतलब वीक है या कुछ भी हो तो आप मास्क लगा सकते हैं, नहीं तो उसको भी आप स्किप कर सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो आप देख लीजिए ये न्यूट्रलाइज़र लग गया है और मैं 20 मिनट तक इनको मैं छोड़ दी थी, ठीक है। 20 मिनट छोड़ने के बाद ना इसमें चेक वोक नहीं करना है, 20 मिनट छोड़ना है स्ट्रेट बिल्कुल आ, कस्टमर को आप हिदायत दे दीजिए कि वो बिल्कुल हिले वोले नहीं, ठीक है। 20 मिनट बाद देख लीजिए ये मैं प्लेन वाटर से मैं रिंस कर रही हूँ, प्लेन वाटर से धो रही हूँ, ठीक है फ्रेंड्स। अच्छे से क्रीम को निकाल लेना है, ठीक है। तो आप भी इसी तरह घर बैठे आप straightening करना चाहते हो तो आप कर सकते हो, लेकिन आपके पास अच्छे स्ट्रेटनर होना चाहिए और आपको बालों का नॉलेज होना चाहिए किस पे कौन सा क्रीम जाएगा और आप कितने देर तक रखना है। ये ये सारे यदि वीडियो हमारे देखते हो ना तो आपको भी नॉलेज हो जाएगा कि कितने देर तक बालों में लगा के क्रीम रखना रखना है। आप वीडियो को बिल्कुल स्किप नहीं करोगे ना तो आपको भी घर बैठे आप सीख सकते हो, ठीक है फ्रेंड्स। तो आप देख सकते हैं 20 मिनट होने के बाद ना मैं बिल्कुल प्लेन वाटर से इनको मैं रिंस कर ली थी, ठीक है। और अच्छे से निकाला, फिर टॉवेल ड्राई की हूँ, उसके बाद ना ड्रायर से आ, मैं सुखाई हूँ। ड्रायर से आ, कम से कम कोल्ड ड्रायर से मैं सिखा सुखाई हूँ पहले, उसके बाद फिर हॉट ड्रायर से थोड़ा सा मैं उनको सुखाई हूँ। उसके बाद अच्छे से अच्छे से कॉम करना है। अच्छे से सुखाने के बाद फ्रेंड्स ना कॉम कर देना है और ये बिल्कुल बाल स्ट्रेट हो गया है। और फ्रेंड्स कस्टमर को आप बता देना है कि और थोड़ा सा मैं सुखाने के बाद थोड़ा सा मैं स्ट्रेटनर चला दी, ठीक है। और ये फाइनल आप रिजल्ट देख सकते हो। और फ्रेंड्स अब मैट्रिक्स का मैट्रिक्स मैं किए थे, आप आप भी करना चाहते हो तो आप इससे कर सकते हो, घर बैठे कर सकते हो, लेकिन आपके पास स्ट्रेटनर अच्छा होना चाहिए और डीपली नॉलेज भी होना चाहिए तो ही अच्छा होता है, नहीं तो बाल के साथ खिलवाड़ नहीं कर सकते हैं, क्योंकि बाल औरत का सबसे श्रृंगार होता है और जल भी सकता है। तो आप ये देख सकते हैं फ्रेंड्स फाइनल रिजल्ट ये आ, मैं वीडियो हॉरिजॉन्टल में नहीं लेने के वजह से ये इस तरह से आ गया है, ठीक है फ्रेंड्स। तो आप समझ सकते हैं, देख सकते हैं कि ये कितना अच्छा straightening हुआ है। यदि मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ हमारे चैनल पर नए हैं तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय।
यदि हमारे किसी भी कस्टमर को permanent straightening करवाना है तो हमसे विजिट जरूर करें। तब तक मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक bye, take care, love you all.